Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Welcome friends, और आप लोग देख रहे हैं TECHNICAL MASTER MSD। तो आज मैं आपको दिखाऊंगा किस तरह से आप लोग passport photo with black and white print करेंगे और किस तरह से इसको बनाना है, इन डिटेल्स आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो सबसे पहले मैं एक फ़ोटो ले लेता हूं और ये जो फ़ोटो है इसको पहले क्रॉप करना होता है। तो क्रॉप करने के लिए यहाँ पे आपका विड्थ होगा 1.3 इंच और हाइट होगा 1.5 इंच और यहाँ पे रेजोल्यूशन रहेगा 300। उसके बाद इस फोटो को आपको पहले क्रॉप कर लेना है, ठीक है। तो इस फोटो को मैं क्रॉप कर लेता हूँ, यहाँ पे एंटर दबा दिया हूँ। अभी इस फोटो को जूम कर लेता हूँ और यहाँ पे जो बैकग्राउंड कलर है इसको रिमूव करूँगा। तो इसके लिए बैकग्राउंड कलर ब्लू है तो इसको वाइट कर देता हूँ और यहाँ पे जो मैजिक टूल है इसके मदद से बाहर का जो बैकग्राउंड है इसको पूरा रिमूव कर देता हूँ, I mean white कर देता हूँ, Black And white. तो यहाँ पे जाके वाइट कर दिया हूँ पूरा बैकग्राउंड को। उसके बाद आपको क्या करना है, इस फोटो को आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद एडिट ऑप्शन में जाना है। तो यहाँ पे एडिट ऑप्शन में जाता हूँ और एडिट ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ पे स्ट्रोक वाले ऑप्शन पर क्लिक करके फाइव पी एक्स करके Black And white कर देना है, ठीक है, कलर को। उसके बाद आपको क्या करना है, उसके और यहाँ पे आप लोग गलती करते हैं क्या, यहाँ पे डायरेक्ट आप लोग न्यू पेज में आ जाते हैं। इस फोटो को फोटोशॉप में कोई भी Black And white ना करके डायरेक्ट आप लोग यहाँ पे न्यू पेज में आ जाके फ़ोटो को यहाँ पे एडजस्ट कर लेते हैं, कलर फ़ोटो को, जो आप गलती करते हैं। तो ये वाला मैं आपको दिखा देता हूँ। इसी तरह से आप लोग कोई भी फ़ोटो लेते हैं, उसके बाद प्रिंट वाले ऑप्शन पर आ जाते हैं आप लोग। उसके बाद यहाँ पे आपको प्रिंटर सेलेक्ट करते हैं और यहाँ पे फ़ोटो पेपर सेलेक्ट करते हैं और best and black and white देके आप लोग फ़ोटो को प्रिंट करते हैं। बट ये राइट प्रोसेस नहीं है, ठीक है। आपको इस फोटो को पहले Black And white कर लेना है यूजिंग फोटोशॉप। तो इसके लिए आपको इमेज ऑप्शन में आ जाना है और यहाँ पे दोनों ऑप्शन आएंगे, तो मोड ऑप्शन पर आ जाना है और ग्रे स्केल के ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पे ग्रे स्केल के ऊपर मैंने क्लिक कर दिया हूँ, अभी ओके कर देता हूँ। अभी यहाँ पे Black And white हो चुका है। अभी आपको लेयर ऑप्शन में आ जाना है, न्यू एडजस्टमेंट लेयर क्लिक करना है और कार्व को यूज़ करना है और कार्व का ब्राइटनेस नीचे की तरफ आपको ले जाना है, ठीक है। उसके बाद ओके कर देना है और कीबोर्ड से शिफ्ट कंट्रोल प्लस ई दबाना है। उसके बाद आप लोग जितना कॉपी हो सके आप लोग यहाँ पे प्रिंट कर सकते हैं। तो ये वाला प्रोसेस होता है राइट प्रोसेस। अगर आप लोग पहले वाले प्रोसेस से करते हैं तो फोटो का, का कलर उठ जाता है, ऐसा वाला प्रॉब्लम हो सकता है। तो ये आपका राइट प्रोसेस होता है black and white photo print करने के लिए। अभी पूरा स्टेप आपको दिखाऊंगा किस तरह से प्रिंट करना है। और ये मैं यहाँ पे जब प्रिंट करूँगा तभी मैं यहाँ पे Best and black and white नहीं करूँगा। यहाँ पे क्या सेटिंग करना है वो भी आपको बता दूंगा, तो वीडियो को स्किप ना करके लास्ट तक देखिए। तो यहाँ पे छः छः बारह फोटो को मैं आपके सामने प्रिंट का जो प्रॉपर्टीज़ होता है वो आपका स्टेप यहाँ पे बता देता हूँ। तो यहाँ पे बारह फोटो मैं टोटली ले लेता हूँ। तो यहाँ पे बारह फोटो हो चुका है। अभी आपको कीबोर्ड से प्रेस करना है कंट्रोल पी, उसके बाद सेलेक्ट कीजिए स्केल टू फिट मीडिया, उसके बाद यहाँ पे आपको प्रिंटर सेलेक्ट कीजिए, प्रॉपर्टीज़ पर आ जाइए, पेपर एंड क्वालिटी क्वालिटी पे क्लिक कीजिए और प्लेन पेपर के जगह पे अदर ग्लोसी पेपर सेलेक्ट कीजिए। अगर आप लोग एच पी या एच पी सॉरी आप लोग अगर वी एम एस कोडक या कोई भी फोटो पेपर यूज़ करते हैं तो अदर्स ग्लोसी पेपर सेलेक्ट कीजिए। उसके बाद बेस्ट एंड कलर देके फ़ोटो को प्रिंट कीजिए। तो ये होता है right process to print your photo. तो इसी तरह से आप लोग फ़ोटो को प्रिंट कीजिएगा तो फ़ोटो का क्वालिटी बहुत ही अच्छा होगा। And thanks for watching this video.